महाराजगंज जनपद का लक्ष्मीपुर ब्लॉक का रेंज जो 35 किलोमीटर से जंगलों से होते हुए गुजरा हुआ है। इन्हीं जंगलों के बीचों बीच एक वनावासियों का गांव है जो Achalgadh Nursery के नाम से जाना जाता है। इस गांव में पुश्तों से आज यहाँ के जंगलवासी रह रहे हैं, लेकिन वन विभाग के द्वारा इन जंगलवासियों को इस गांव से निकाला जा रहा है। और ये जंगलवासी पिछले 35 सालों से अपनी ही ज़मीन के लिए सरकार से मुकदमा लड़ रहे हैं और इसके सबसे प्रभावित पात्र है उमा देवी। मैं Sanjay Kumar और यह मेरा समुदाय।
हमन के समस्या रहले के बहुत ज़्यादा बा।
रहले का मतलब का आपके खुद के घर ना बा?
ना ही कहूँ ना बा, खाली है Achalgadh Nursery में बा। हमने मुकदमा लड़के हमन के बाटी जंगल में।
आप खुद के घर के लिए मुकदमा लड़ल जाता?
हाँ, जब हमन के यहीं सरकार बसा दहलस तो अब उजारी हमने जाइब कहाँ? हमन के यहीं रहल चाहता हमन यहीं मुकदमा लड़ा। सरकार से हमने यह चाहत हमन का राजेश गांव का हमनों के हर एक चीज़ का साधन का हमन घर द्वार बनवाई हमने रही।
कितना पुश्तन से आप यहाँ पे रहल जाता है?
तीसरा पूछते हो।
जो सरकार से हमारा मुकदमा है, हमको यह ज़मीन मिलना चाहिए और राजेश गांव का दर्जा मिलना चाहिए।
कितने सालों से आप लोग सरकार से मुकदमा लड़ रहे हैं?
35-36 साल से हम मुकदमा लड़ रहे हैं। इसको पहले हमारे दादा बाबा और पहले से ही यहाँ जंगल में काम कर रहे थे।
हाँ।
सरकार खुद बुला के लाई थी।
में आप लोग 35-36 सालों से मुकदमा लड़ रहे हैं, इसमें आप लोग आपने कितना पैसा खर्च कर दिया अपनी ज़मीन को हासिल करने में?
अरे हासिल करने में तो बहुत पैसा हम लोग खर्च कर दिए।
वन विभाग के लोग कुछ आपका मदद नहीं किए हैं?
नहीं, कुछ नहीं किए। जबकि वन विभाग हमसे काम लिया, हमारे दादा बाबा से काम लिया, लेकिन आज मौके पर हम लोग को कोई सुविधा नहीं मिल रहा। अब सरकार से तो यही चाहते हैं कि जैसे हमारे बाप दादा है जंगल में अपना ज़िंदगी बर्बाद कर दिए और उनके हम लोग बाल बच्चे हैं, अब हम जाएंगे कहाँ, यही ज़मीन पर रहेंगे, यही ज़मीन पर हमको सुविधा मिलना चाहिए।
मैं चाहता हूँ इस ज़मीनी विवाद की समस्या ख़त्म हो और वह उन वनवासियों को रहने के लिए घर मिले। इसके लिए आप लोग सीधे जिला अधिकारी महाराजगंज को फ़ोन करें, उनके ऊपर दबाव बनाएं। उनका नंबर है 05522 222 206। मैं Sanjay Kumar, महाराजगंज, Uttar Pradesh से IndiaUnheard के लिए।